जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session प्रोग्राम में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप इसी प्रकार अपनी निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखें और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूं कि हमारा उद्देश्य होना चाहिए प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता और प्रतियोगी परीक्षाओं में सिलेक्शन लेना। तो उसी उद्देश्य के साथ आइए लेखक क्या कहता है कि जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है, मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी। मैं बार बार बोलता हूं कि अपने कार्य के प्रति, अपने लक्ष्य के प्रति हमें दृढ़ संकल्पित होना चाहिए। दृढ़ संकल्पित का सेंस ये होता है कि ठान लेना किसी भी चीज़ को पाने के उद्देश्य के लिए और जो है उसमें पूर्ण रूप से समर्पित हो जाना ही हमारा क्या कहलाता है, दृढ़ संकल्पित होना। तो आशा करता हूं इतनी बातें आप लोग को समझ में आई होगी और इसी प्रकार इसी सोच और इसी उत्साह के साथ इस सत्र को प्रारंभ करते हैं। भारतीय इतिहास हमारा विषय चल रहा है जिसमें हम देख रहे हैं प्राचीन पोर्शन, मतलब कि प्राचीन काल हम कवर कर रहे हैं, भारतीय इतिहास का प्राचीन पोर्शन कवर कर रहे हैं, फिर मध्यकालीन भारत का इतिहास आएगा, फिर आधुनिक भारत का इतिहास आएगा। तो याद रखिएगा प्राचीन पोर्शन में हम पहुंच चुके हैं अब गुप्तोत्तर काल में, और गुप्तोत्तर काल में इससे पहले हमने वर्धन वंश के बारे में चर्चा की, वर्धन हर्षवर्धन के बारे में चर्चा की। मुख्यतः अगर देखा जाए कि हर्षवर्धन जो है वो दक्षिण विजय के लिए जाने, जाने के साहस करता है और जाने के साहस करता है मतलब दक्षिण विजय प्राप्ति करने के लिए आगे बढ़ता है। तो नर्मदा घाटी क्षेत्र में एक चालुक्य शासक जिसका नाम था पुलकेशिन द्वितीय, और पुलकेशिन द्वितीय ने नर्मदा घाटी क्षेत्र में उसे पराजित किया और एक प्रशस्ति अभिलेख लिखाया <clears throat> सॉरी जिसका नाम था ऐहोल अभिलेख, ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख, जिसे जो है आपका रवि कृति ने लिखा था। तो आशा करता हूं इतना समझ में आया होगा। आगे अगर <clears throat> सॉरी क्षमा चाहूंगा, थोड़ा गला खराब है। <clears throat> और रवि कृति जो है उन्होंने ऐहोल प्रशस्ति लिखा, आगे में अच्छी तरह से और समझते हैं, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो चालुक्य वंश के बारे में आज पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। यहां देखिए छात्रों कि अब जो है अगर एक दृष्टिकोण से समझा जाए कि हमेशा जो लड़ाई रही है, अगर लड़ाई अगर किसी जगह की रही है या किसी प्रकार का विवादात्मक विवादित अगर क्षेत्र दिखाई देता है तो ऋग्वैदिक काल से लेकर वर्तमान की स्थिति में देखें तो वर्तमान में विवादित नहीं है भाई, लेकिन हाँ जो अगर देखा जाए कि अधिकतर व्यक्ति जहां अपना ध्यान केंद्रित करता है वो क्षेत्र अगर देखा जाए तो कौन सा रहा है आपका, आपका ये वाला क्षेत्र, ठीक है। देखो अब ये क्षेत्र कौन सा है, उत्तर प्रदेश वाला क्षेत्र और कुछ मध्य प्रदेश का उत्तरी क्षेत्र, उसके पश्चात बिहार का पश्चिमी क्षेत्र। तो इस प्रकार का ये वाला क्षेत्र जो था वो हमेशा जो है किस चीज़ के लिए रहा है, संकेंद्रित रहा है। आसानी से समझते हैं, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि पहली बार अगर जो बच्चा देख रहा होगा पहले सब्सक्राइब करे एंड बेल आइकन दबाए और चैनल में हमारे आए और नोटिफिकेशन पहले पाए और अच्छी तरह से तैयारी करे, ठीक है। तो याद रखिएगा छात्रों के जो हमारा उत्तर प्रदेश वाला क्षेत्र रहा है, ये वाला मगध वाला क्षेत्र रहा है। मगध प्रशासन के तहत अगर देखें, सबसे पहले ऋग्वैदिक की बात करूं अगर ऋग्वैदिक काल की, तो सबसे पहले याद रखना है कि सप्त सैंधव प्रदेश में ऋग्वैदिक, ऋग्वेद की रचना हुई, जो कि आपका 1500 से 1000 ईस्वा पूर्व तक के ऋग्वेद काल, ऋग्वेद की रचना मानी जाती है। तो इस समय जो है किसी प्रकार का वर्ण व्यवस्था में कोई परिवर्तन नहीं नजर आता था और जो है आपका कर्मकांडों की ज़्यादा व्याख्या नहीं की गई थी, मतलब ज़्यादा कर्मकांड नहीं थे। लेकिन जैसे ही उत्तर वैदिक काल में गौतम राहुगण द्वारा जब प्रस्थान किया गया आपका भारत के मतलब उत्तर पूर्वी वाले क्षेत्र में, तो याद रखिएगा तीन वेदों की रचना हुई, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद की। और इसी काल में जो है आपका जादू टोना और कर्मकांड और अन्य चीज़ें जो है सामने आई। और वर्ण व्यवस्था में जो है पहले था आपका कार्य पर आधारित, लेकिन वर्ण व्यवस्था उत्तर वैदिक काल के समय में क्या, क्या हो गई, जन्म पे आधारित हो गई। ठीक है, तो हमेशा क्या संकेंद्रण रहा है, एकदम सारी चीज़ों को नॉर्मलाइज करके समझना है एकदम कि वहाँ वहीं उसी के बारे में क्यों पढ़ते हैं हम, है ना। देन उसके बाद देखा जाए कि हम पढ़ते हैं ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल में हम जैसे एंट्री लेते हैं, ऐतिहासिक काल तो बताया मैंने ऋग्वैदिक काल के बारे में, फिर उसके बाद जैन धर्म, बौद्ध धर्म, सारी जो चीज़ें जो हैं आपका इसी क्षेत्र में मिलेगी। फिर उसके बाद मगध साम्राज्य, मगध साम्राज्य की चर्चा होती है तो हर्यक वंश आया, तो हर्यक वंश ने मगध साम्राज्य की स्थापना की बिंबिसार ने। फिर उसके बाद जो है कई जगह बृहद्रथ होता है, लेकिन हमें परीक्षा के दृष्टिकोण से बिंबिसार लेना है। ठीक है, आपका बिहार वाले जितने बच्चे होंगे वो उनके परीक्षाओं में जो है स्थानीय परीक्षा जो क्षेत्रीय परीक्षाएँ होती हैं उसमें जो है पूछा गया है और आपका बृहद्रथ को आंसर लिया है मगध साम्राज्य के संस्थापक के रूप में। तो कंफ्यूज नहीं होना है, क्या लेना है, बिंबिसार। ठीक है, नॉर्मल अगर इंडिया लेवल में देखा जाए तो बिंबिसार। तो याद रखना है छात्रों कि मगध साम्राज्य जो है संकेंद्रण रहा हमेशा, फिर ये धीरे धीरे व्यापक होते गया। हर्यक वंश के बाद शिशुनाग वंश आया, शिशुनाग वंश ने जो है आपका आगे बढ़ाया, आगे मतलब विस्तार किया इसका। फिर उसके बाद नंद वंश आया, नंद वंश को सब मिला मिलाया मिल गया, मतलब कि सब स्थापित रूप से साम्राज्य प्राप्त हुआ और वो जो है बहुत शक्तिशाली साम्राज्य के रूप में सामने आया, जिसकी एक विशाल सेना थी। ठीक है, घनानंद धनानंद के बारे में चर्चा हुई, आपका चाणक्य के बारे में चर्चा हुई। उसके पश्चात आते हैं आपका chandragupta maurya, मौर्य प्रशासन, मौर्य काल, मौर्य वंश। तो मौर्य वंश में देखते हैं कि आपका व्यापक रूप से मध्य एशिया तक के चले गया था अशोक, ठीक है, मध्य एशिया तक के अशोक चले गए थे। ठीक है, तो इस प्रकार की जितनी भी चीज़ें जो हैं वो आपका सामने आती है। और संकेंद्रण कहाँ रहा है, केंद्रण कैसे मतलब अगर कहा जाए कि हमेशा ध्यान कहाँ अर्जित होता है हमारा, तो ध्यान यहाँ अर्जित होता है। उसके बाद गुप्त काल पढ़ा हमने, तो गुप्त काल में बोला कि पाटलिपुत्र गुप्त, गुप्त काल की राजधानी रही है। ठीक है, तो ये वाला क्षेत्र ही जो आपका पाटलिपुत्र वाला क्षेत्र है, जिसमें कि आपका गुप्त वंश के दस राजाओं ने और बहुत सारे राजाओं ने जो है प्रशासन किया, शासन किया, अपनी सामंत बनाए। ठीक है, उससे पहले ब्राह्मण वंश के बारे में सातवाहन वगैरह सब अधिकतर मैक्सिमम सातवाहन नीचे आ गए थे भाई, समझता हूँ, लेकिन अधिकतर जो है आपका देखा जाएगा कि कहाँ ध्यान केंद्रीकृत किया जा रहा है, तो आपका उत्तर प्रदेश की ओर।
अब जो है हर्षवर्धन की राजधानी बताई थी मैंने कन्नौज, तो कन्नौज वाला क्षेत्र भी यही है, है ना, तो कन्नौज वाला क्षेत्र यही है। इसी के लिए जो है ये आपको दिख रहे हैं इतने राजवंश, गुर्जर प्रतिहार वंश, राष्ट्रकूट वंश, चालुक्य वंश, पल्लव वंश, पाल वंश, पुष्यभूति वंश, इनमें जो है आपस में कुछ ना कुछ संघर्ष होगा, जिसमें त्रिपक्षीय संघर्ष भी सामने आता है। आराम से त्रिपक्षीय संघर्ष का जो है वीडियो बनाया जाएगा, लेकिन उससे पहले सारा बेस क्लियर होना चाहिए, तभी जाके जो है त्रिपक्षीय संघर्ष अच्छी तरह से याद होगा। ठीक है, तो हम पहले बेस क्लियर करेंगे, देन उसके बाद एक छोटा सा फॉर्मेट बना के जिसमें त्रिपक्षीय संघर्ष से प्रश्न पूछे जाते हैं उसका वीडियो बना दिया जाएगा। ठीक है, नहीं तो किसी ना किसी में जो है मर्ज कर दिया जाएगा। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है इसमें। तो यहाँ हमने देखा किस चीज़ के बारे में कि हमेशा संकेंद्रण किसका रहा है आपका कन्नौज और आपका उत्तर, उत्तर पूर्वी भारत का। तो इससे सेंस लगा के ये समझना है कि आपका सबसे पहले क्या पढ़ा हमने, वर्धन वंश। तो वर्धन वंश या पुष्यभूति वंश के बारे में पढ़ा, जिनकी राजधानी कन्नौज थी। ठीक है, प्रारंभिक राजधानी इनकी थानेश्वर थी, बताया था मैंने यहाँ। ठीक है, तो आपका इसके बारे में पढ़ा और इसी में ही हमने रिलेट किया था कि पुलकेशिन द्वितीय जो कि आपका नर्मदा नदी के पार जो है हर्षवर्धन जी जाने वाले थे, तो नर्मदा नदी के पास जो है ये हार गए, पराजित हो गए। और यहीं पर जो है आपका एक ऐहोला प्रशस्ति अभिलेख मिलता है जिसमें रवि कृति ने लिखा है कि पुलकेशिन द्वितीय ने किसको हराया है, हर्षवर्धन को हराया है। आशा करता हूँ इतनी सारी चीज़ें आप लोग को समझ में आई होगी। तो आज हमारा जो है ये अच्छी तरह से ये इसे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसमें वो फैक्ट्स लिखाए हुए हैं जो कि परीक्षाओं में पूछे गए हैं, तो इसे भी साथ में याद करना अनिवार्य है। ठीक है, अब यहाँ देखते हैं कि हम आज पढ़ने वाले हैं चालुक्य वंश के बारे में। हमारा क्या क्लियर हो गया है, पुष्यभूति वंश हमारा क्लियर हो गया। देन उसके बाद हम पल्लव पढ़ेंगे, पाल पढ़ेंगे, राष्ट्रकूट पढ़ेंगे, गुर्जर प्रतिहार पढ़ेंगे। ठीक है, आशा करता हूँ इतना समझ में आया होगा। <clears throat> देन यहाँ एक चीज़ याद रखना है, कहानी समझना है कि जो चालुक्य हैं, चालुक्य जो है तीन प्रकार से बटे हुए हैं। अब ये कैसे बट गए सर बोलोगे, तो याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है इस चीज़ में। सबसे पहले जो है आपका वातापी को राजधानी बनाई गई, इसीलिए इस समय जो प्रशासक राज्य किए उनको जो है क्या कहा गया, वातापी के चालुक्य, जिसमें कौन आता है आपका जय सिंह। जय सिंह अगर कहा जाए तो ये संस्थापक रहे, ठीक है। देन उसके बाद आपका राजा मंगलेश, जय सिंह और आपका एक आगे मैं डाउट आप लोगों को क्लियर कराता हूँ, यहाँ कंफ्यूज हो गए थोड़ा, ठीक है। राजा मंगलेश हो गए और पुलकेशिन द्वितीय। तो पुलकेशिन द्वितीय के बारे में सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाता है यहाँ से, ठीक है। मैं बताता हूं कि राजवंश के बारे में राजाओं से जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो हमारे लिए ज़रूरी है, ठीक है। कहानी भी याद करना है हमें, लेकिन साथ में याद रखना है कि मुख्य राजा जो होते हैं उनमें जो विशेष तथ्य होते हैं जिसे हमेशा प्रश्न में दोहराया, प्रश्न के रूप में दोहराया जाता है, तो वो याद रखना हमारे लिए अनिवार्य है। उसके बाद कल्याणी के चालुक्य आते हैं, तो कल्याणी के चालुक्य जो है कल्याणी राजधानी हो गई। दरअसल बात इस प्रकार की है कि वातापी के अंतिम राजा थे आपके कीर्ति वर्मन द्वितीय। ये कीर्ति वर्मन द्वितीय को राष्ट्रकूट शासक दंती दुर्ग ने, दंती दुर्ग डी डी लिख दिया हूँ, समझ में आ जाएगा होगा, तो दंती दुर्ग ने आपका पराजित कर दिया, ठीक है, यहाँ दंती दुर्ग ने पराजित पराजित कर दिया और जो है आपका राष्ट्रकूट शासनों शासकों का शासन स्थापित हो गया। कहाँ? आपका वातापी वाले क्षेत्र में, ठीक है, वातापी के ऊपर में हुआ इन लोग का, ठीक है। तो आपका दंती दुर्ग ने अपना शासन स्थापित कर लिया। अब दंती दुर्ग ने जब अपना शासन स्थापित कर लिया तो आपका बाद में 200 साल पर, लगभग 200 साल मतलब 200 साल का गैप हुआ। 200 साल गैप के पश्चात आपका 200 साल, ठीक है, एक राजा आता है जिसका नाम था कर्क द्वितीय, और कर्क द्वितीय को ही किसने हराया? आपका तैलप द्वितीय ने हराया। तो और तैलप द्वितीय क्या था आपका? कल्याणी का चालुक्य, ठीक है, किसने? तैलप द्वितीय, ठीक है। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे, फिर से समझा देता हूँ, एक बार समझ जाना है। हुआ ये कि वातापी के चालुक्य प्रशासन कर रहे थे, जिसमें कि पुलकेशिन द्वितीय सबसे प्रतापी शासक था। उसमें अंतिम शासक आया कीर्तिवर्मन द्वितीय, और कीर्तिवर्मन द्वितीय को राष्ट्रकूट शासक दंती दुर्ग ने पराजित किया और अपना इस, अपने, अपना शासन स्थापित कर लिया। लेकिन समय बीतता गया, दो साल पश्चात कर्क द्वितीय आए और कर्क द्वितीय ने जो है, कर्क द्वितीय को कल्याणी के चालुक्य तैलप द्वितीय ने पराजित करके वापस कल्याणी के चालुक्य की शाखा स्थापित कर ली, ठीक है। आशा करता हूँ इतना समझ में आया होगा। और फिर उसके बाद बेंगी का चालुक्य ऐसी नॉर्मल याद रखना है, जिससे प्रश्न कभी नहीं पूछता है, ठीक है, लेकिन याद रखना है कि आपका विजयादित्य तृतीय के बारे में पूछा है एक बार प्रश्न, तो इसे इसीलिए रखा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन में दिया था कि निम्नलिखित में से कौन से चालुक्य शासक है, ठीक है। तो आशा करता हूँ इतना आप लोग को समझ में आया होगा। आइए स्टार्ट करते हैं हम अब इनकी डिटेलिंग, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया कि चालुक्य वंश बादामी या वातापी के चालुक्य, बादामी के चालुक्य भी कहा जाता है इन्हें और वातापी के चालुक्य भी कहा जाता है। देन उसके बाद चालुक्य राजवंश का प्रथम ऐतिहासिक शासक कौन था आपका? जयसिंह। बताया कि जयसिंह ने जो है आपका चालुक्यों की जो है नींव डाली। वास्तविक संस्थापक, अब यहाँ एक कंफ्यूजन आता है कि पुलकेशिन प्रथम और आपका कीर्तिवर्मन प्रथम, क्या आता है? कीर्तिवर्मन प्रथम, पुलकेशिन प्र, पुलकेशिन प्रथम या आपका कीर्तिवर्मन प्रथम, ठीक है, कीर्तिवर्मन प्रथम, ठीक है, इसे भी जो है वास्तविक संस्थापक के रूप में माना जाता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, परीक्षा के दृष्टिकोण से दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो दिमाग में ये क्लिक होना चाहिए। फिर उसके बाद <clears throat> चालुक्य सत्ता की राजधानी अगर किसने बनाया तो कौन था आपका? पुलकेशिन प्रथम, जिसने वातापी या बादामी को आपका चालुक्य की राजधानी बनाई। अब राजधानी देख लो भाई, ये देखो दिखाई दे रहा है, ये दिख रहा है चालुक्य की राजधानी, ये कर्नाटक वाला क्षेत्र, ठीक है। यहाँ से ऐसे देखेंगे आप, ये दिखाई दे रहा है चालुक्यों की राजधानी। संस्थापक जयहिंस दिखा रहा है, पुलकेशिन द्वितीय जो है हर्ष को पराजित पराजित किया था, तो ये याद रखना अनिवार्य है। तो कर्नाटक वाला क्षेत्र याद रखना है हमें, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। उसके पश्चात याद करने वाले योग्य क्या बात है आपका कि पुलकेशिन द्वितीय के बारे में याद रखना है, तो पुलकेशिन द्वितीय की उपाधि, ठीक है, तो सत्या सत्याश्रय पृथ्वी वल्लभ महाराज, महाराज, ठीक है, दक्षिणापथेश्वर है ना, इसने हर वर्ष हर्षवर्धन को पराजित करके जो है आपका परमेश्वर की उपाधि धारण की, ठीक है। और इसमें याद रखने वाली एक और बात है भाई, बिल्कुल जो है इसकी कहानी याद रहना अनिवार्य है, इससे भी प्रश्न पूछा गया है। पहले इसको जो है हम वापस इनकी मुद्रा में ले आते हैं, बोर्ड महोदय नाराज बहुत जल्दी होते हैं क्योंकि, ठीक है। देखो यहाँ दिखाई दे रहा है आपको चालुक्यों का क्षेत्र, ठीक है, और यहाँ शासन कर रहे हैं आपके पल्लव, ठीक। अब जो है इसने पुलकेशिन द्वितीय ने उपाधि धारण की थी, उसकी हम चर्चा करने वाले हैं। वहाँ तो नॉर्मल उपाधि दिखाई दे रहा है आपको, एक मिलता है आपका कांची कोंड की उपाधि धारण की थी। तो आपका पुलकेशिन द्वितीय ने आक्रमण किया कहाँ, आपका पल्लवों पे, और पल्लवों के समय उस समय शासन कर रहे थे महेंद्र वर्मन। कौन कर रहे थे? महेंद्र वर्मन। यहाँ कौन सा शासन आपका? महेंद्र वर्मन, ठीक है। वर्मन डब्लू लिख दिया हूँ, वही होगा, लेकिन ठीक है कंफ्यूज नहीं होना, जो भी लिखा हो याद करने वाली चीज़ों को याद रखना है। महेंद्र वर्मन जो है आपका वहाँ प्रशासन कर रहे थे। अब महेंद्र वर्मन के ऊपर आक्रमण किसने किया? पुलकेशिन द्वितीय ने, और पुलकेशिन द्वितीय जीत गया। पहले किससे जीता? हर्षवर्धन से जीता, फिर उसके बाद किससे जीता? आपका महेंद्र वर्मन से। और जब महेंद्र वर्मन से जब जीता उसने, तो उसने एक उपाधि धारण की जिसका नाम था कांची कोंड। कोंड मतलब होता है विजेता। तो पुलकेशिन द्वितीय ने किसको हराकर अपनी उपाधि धारण की? महेंद्र वर्मन को हरा के कांची कोंड की उपाधि धारण की, ठीक है। अभी ये उपाधियों से प्रश्न पूछा जाता है, इसीलिए बताने का उद्देश्य ये है। फिर उसके बाद एक बार तो हरा दिया भाई, उसके बाद यहाँ एक और राजा था जिसका नाम था नरसिंह वर्मन। क्या नाम था? नरसिंह वर्मन। फिर से डब्ल्यू लिखा गया भाई, ठीक है, तो वो कंफ्यूज नहीं होना उसमें, ठीक है। तो आपका क्या हुआ कि क्या नाम था? पुलकेशिन द्वितीय। पुलकेशिन द्वितीय ने फिर आक्रमण किया किसके ऊपर? नरेंद्र आपका नरसिंह वर्मन के ऊपर। नरसिंह वर्मन के ऊपर जब आक्रमण किया तो नरसिंह वर्मन इसको हरा दिया, और नरसिंह वर्मन इसको हराया तो, और हराने के पश्चात जो है इसकी राजधानी तक के घुसा और राजधानी को जो है तबाह कर दिया, तहस नहस कर दिया पुलकेशिन द्वितीय की राजधानी को। और उसने उपाधि धारण की। क्या उपाधि धारण की? इसकी राजधानी क्या है आपका? बादामी, ठीक है, क्या है? बादामी। तो इसने जो है आपका बादामी कोंड की उपाधि धारण की। क्षमा चाहूंगा, बादामी कोंड नहीं, वातापी कोंड की उपाधि धारण की, ठीक है। तो अब वातापी या बादामी जो भी बोलो, बादामी के चालुक्य या वातापी के चालुक्य, यहाँ मुझे बादामी दिखाई दे दिया तो मैं क्या बोल दिया, बादामी के चालुक्य, सॉरी बादामी कोंड। तो इसने क्या धारण किया, नरसिंह देव, नरसिंह, नरसिंह वर्मन ने, नरसिंह वर्मन ने धारण किया आपका वातापी कोंड की उपाधि। पुलकेशिन द्वितीय जब आक्रमण करता है पल्लवों के ऊपर तो उस समय था महेंद्र वर्मन, तो महेंद्र वर्मन को हराकर उसने क्या उपाधि धारण की, काची कोंड की उपाधि धारण की। लेकिन आपका जब वो नरसिंह वर्मन के ऊपर आक्रमण करता है, नरसिंह वर्मन उसको जो है हरा देता है और हरा के दौड़ाता है कहाँ तक के, उसके प्रशासन तक के, जहाँ तक के उसकी राजधानी थी, और जहाँ तक के उसको दौड़ाता है उसकी राजधानी थी, तो उसकी राजधानी क्या थी, वातापी या बादामी, तो वातापी कोंड या बादामी कोंड, ठीक है, याद कर सकते हो, पूछ दिया तो प्रश्न, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये, तो इस प्रकार से इसकी उपाधि को याद रखना है और ज़्यादा कंफ्यूजन लगे तो एक बार फिर से रिवाइज करके देना है। और इसके दरबारी कवि कौन थे, रविकृति, जिसने ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख लिखा है। तो ये हमेशा प्रश्न पूछता है सीधा सीधा वन लाइनर फैक्ट के रूप में। देन उसके बाद यहाँ दिख रहा है कि कल्याणी के चालुक्य, जैसा कि मैंने बताया कि आपका अंतिम शासक कर, सॉरी आपका कीर्तिवर्मन द्वितीय को पराजित किया किसने, दंती दुर्ग ने, जो कि राष्ट्रकूट का राष्ट्रकूट शासक था, उसने पराजित किया और वहां 200 साल तक के सत्ता की, लेकिन 200 साल तक के उनका खून खौल रहा था, ठीक है। सामंत थे, सामंत बनाया करते थे, जैसे कि मैंने बताया आपको गुप्त काल के बाद से सब सामंत सामंत मिलेंगे, तो सामंत बनाते थे और सामंत थे इनके, लेकिन अभी तक के अंदर में क्या चल रहा है आपका, अंदर में अभी भी जो है एक बदले की भावना जागृत हो रही है। तो उस समय जो है आपका कर्क द्वितीय नाम का एक आता है आपका शासक, जो कि एक अयोग्य शासक के रूप में आता है, किसका, राष्ट्रकूट शासक का। और राष्ट्रकूट शासक कर्क द्वितीय को तैलप द्वितीय नामक शासक ने हरा दिया। और उस समय राष्ट्रकूट की राजधानी क्या थी, आइए फिर से एक बार देखें, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। देखो यहाँ दिखाई दे रहा है कि राष्ट्रकूट की राजधानी है मान्यखेट, और राष्ट्रकूट शासक कर्क द्वितीय को हरा के तैलप द्वितीय ने अपनी राजधानी बना ली। जिसको हराएगा वही तो राजधानी बन जाएगा ना, ठीक है। जैसे कि मगध साम्राज्य में धनानंद को हराया chandragupta maurya ने, तो मगध को अपनी राजधानी बनाई सबसे पहले। तो वैसे ही जो है राष्ट्रकूट शासकों को कर्क द्वितीय को तैलप द्वितीय जो कि एक चालुक्य शासक है वो हराता है, तो आपका राजधानी किसको बनाएगा, मान्यखेट को बनाएगा। लेकिन यहाँ एक अपवाद है छात्रों, उसे बिल्कुल अच्छी तरह से याद रखना है कि उस समय तो था आपका कौन, तैलप द्वितीय, लेकिन उसके पश्चात यहाँ देखने को मिलता है सोमेश्वर नामक एक राजा, और सोमेश्वर नामक जो एक राजा आता है उसने जो है कल्याणी जो है अपना राजधानी बनाया, ठीक है। तो यहाँ जो है कुछ कंटेंट अगर नहीं दिखेगा तो मान्यखेट राजधानी ली जाती है, लेकिन याद रखना है सोमेश्वर, ठीक है। ये इसके यहाँ थोड़ा मिटाना पड़ेगा भाई, ओहो पूरा मिट गया क्या, चलो कोई बात नहीं, सोमेश्वर नामक जो शासक था, जो कि कौन सा शासक था, चालुक्यों का शासक है, उसने जो है आपका किसने किसे राजधानी बनाई, कल्याणी को अपनी राजधानी बनाई, ठीक है। तो ये कंफ्यूज नहीं होना है इसमें, ठीक है। ऑप्शन में कई बार जो है मान्यखेट दिखेगा, क्योंकि चालुक्यों की राजधानी जो है आपका जब कल्याणी के शासक आए तो उस समय कौन सी थी, तो मान्यखेट थी। लेकिन सोमेश्वर ने जो है आपका कि, किसकी आपका कल्याणी को राजधानी बनाया। फिर उसके बाद यहाँ देखिए कि आपका सर्वप्रसिद्ध शासक अगर देखा जाए तो विक्रमादित्य षष्ठ, इनके बारे में क्यों याद रखना जरूरी है कि चालुक्य शाखा का सर्वाधिक महान एवं अंतिम शासक था। और इनका याद रखने का उद्देश्य यह है कि इनके पास दो दरबारी कवि थे, कवि टाइप के व्यक्ति थे, साहित्यकार और बुद्धिजीवी व्यक्ति थे, तो पढ़े लिखे लोगों को रखेंगे, है ना। तो और <clears throat> मतलब आशा करता हूँ समझ रहे होंगे आप लोग कि आपका बुद्धिजीवी लोग पढ़े लिखे लोगों को रखते हैं और बाकी लोग ठीक है जो भी है एक्स वाई जेड, बाकी चीज़ों में नहीं जाते, अपने सब्जेक्ट की तरफ आते हैं। तो दरबारी कवि, तो दरबारी कवि कौन थे इसके, एक याद रखना है विल्हण। विल्हण क्या है, किसके दरबार में है, तो विक्रमादित्य के काल दरबार में है, षष्ठ के दरबार में है, तो कौन सा पुस्तक लिखेंगे, विक्रमादेव चरित, ठीक है। और एक मशहूर जो आपका कहा जाए क्या बोलते हैं साहित्यकार थे, उनका नाम था विज्ञानेश्वर, जिसने मिताक्षरा लिखी जो कि हिंदू विधि पुस्तक है। अब याद रखना है कि यहाँ से प्रश्न 101% आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा। ये प्रश्न हमेशा पूछता है, मतलब इनसे साहित्य एवं साहित्यकार से प्रश्न पूछता है, तो कनेक्ट करके रखना है कब, कल्याणी के चालुक्य के शासक विक्रमादित्य षष्ठ के दरबारी कवि थे आपके विल्हण और विज्ञानेश्वर। तो विल्हण ने जो है आपका विक्रमादेव चरित्र लिखा और विज्ञानेश्वर ने क्या लिखा आपका मिताक्षरा। आशा करता हूँ इतना आप लोग को समझ में आया होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। तो इतना कंसेप्ट हमारा क्लियर होता है, ठीक। अब जो है प्रश्न से सारी चीज़ों को समझ लेंगे और याद रखिएगा कि इसके प्रश्न अचानक पूछे जाते हैं और SSC अभी बहुत पूछ रहा है पिछले 4-5 सालों से इसके इस प्रश्न को, और जो है कहीं भी देखने को मिल जाएगा क्योंकि पेचीदा पोर्शन है थोड़ा, ठीक है। तो देखो क्या बोलता है कि निम्नलिखित में से किनके अंतर्गत प्रशासन में महिलाओं की अपेक्षाकृत अधिक भागीदारी थी। देखो भाई <clears throat> Satavahana पढ़े थे हम, तो सातवाहन में महिलाओं की जो है प्रतिभागिता जो है बहुत अच्छी थी। उसी प्रकार जो आपका चालुक्य लोग थे, तो चालुक्य लोग में महिलाओं को अच्छी अच्छा दर्जा दिया गया था, ठीक है। हमारा भी समाज जो है महिलाओं को अच्छा दर्जा देता है और जो है आपका देना भी चाहिए, किसी प्रकार के भी कोई असमानता नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और इसे दूर कौन करेगा, तो इसे दूर हम युवा ही, हम युवा ही करेंगे इसे दूर, ठीक है। जैसे कि मैंने दहेज प्रथा के बारे में बताया कि दहेज जो है वो आ, आ, आपका chandragupta maurya को मिला था, मेगस्थ उसका आपका उनके ससुर के तरफ से, जी कौन थे ससुर उनके, हम्म।
अरे जो भी थे, ठीक है, अरे याद नहीं आ रहा है, थल सेना प्रमुख, ठीक है, पिछला वीडियो जाके देखना। तो ये सारी चीज़ें कम मतलब नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो महिलाओं को अच्छी जगह देनी चाहिए हमें, हमें समाज में। उसके बाद है <clears throat> निम्नलिखित में से किस स्रोत में हर्ष एवं पुलकेशिन द्वितीय के युद्ध का वर्णन मिलता है? अब देखो भाई, सबको तो मालूम है, ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख पढ़ाए हो सर। अब देखो देखो बाणभट्ट हर्षचरित में तो मिलेगा नहीं, हर्ष के भाखरखेड़ा अभिलेख में भी नहीं मिलेगा, पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में तो तीसरा तो सही है, ठीक है, ये ऑप्शन ऐसे चुनना है। फिर उसके बाद है वेनसांग की यात्रा विवरण में। अब ये कैसे हुआ, तो तीन और चार इसका आंसर होगा। चलो इसका कंसेप्ट भी समझ लेते हैं। देखो भाई, मैंने बताया कि हर्षवर्धन के शासनकाल में कौन आए थे, वेनसांग, सॉरी वेनसांग, ठीक है, उन्होंने सीयू की लिखी। तो पुलकेशिन द्वितीय के भी समकालीन होगा वेनसांग, ठीक है, उस समय भी जो है वो भारत में ही रह रहा होगा। और पुलकेशिन द्वितीय ने कहाँ आक्रमण किया था, नरसिंह देव, नरसिंह वर्मन में, और आपका उसके साथ एक और शासक थे महेंद्र वर्मा में, वर्मन में, ठीक है। तो आपका ये सारी चीज़ जो समकालीन स्थिति बनती है तो आपका इसकी जानकारी सीयूकी में प्राप्त होती है। और याद रखिएगा कि आपका वेनसांग की यात्रा विवरण में भी चालुक्यों की जानकारी मिलती है, पुलकेशिन द्वितीय का भी साक्ष्य मिलता है, और ऐहोल अभिलेख में तो मिलता ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये निम्नलिखित में से किस वंश द्वारा प्रायः महिलाओं को प्रशासन में उच्च पद प्रदान किए गए थे? आंख बंद करके मार दो, चालुक्यों को। चालुक्यों में महिलाओं को प्रशासन में आपका भागीदारी लेने का बिल्कुल इच्छा, मतलब आपका भागीदारी देने के लिए जो है आपका जगह दी गई थी और बहुत ही अच्छा स्तर था उस समय महिलाओं का, ठीक है। किस राजवंश में उत्तर भारत का पर शासन, किस राजवंश ने उत्तर भारत पर शासन नहीं किया है? ओके, ठीक है, देख लेते हैं। <coughs> सॉरी, उत्तर भारत में कौन नहीं किया? राजपूत किए हैं आपका उत्तर पश्चिम वाले क्षेत्र में, गुप्त किए हैं, मौर्य किए हैं, चालुक्य नहीं किए करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये ऐहोल अभिलेख निम्नलिखित में से किस एक की कृति का विवरण देता है? ठीक है, पुलकेशिन द्वितीय का देता है। अब एकदम नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे आपको, लेकिन प्रश्न पूछने का नजरिया अलग अलग रहेगा ना, इसीलिए बात जो है पेचीदा प्रश्न रखा गया है इसमें, और सारे जो है प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं और पूछे भी जा सकते हैं। तो sanskrit के कवि और नाटककार कालिदास का उल्लेख हुआ है। याद रखिएगा छात्रों, ये प्रश्न जो है अगर ये सब्जेक्ट पढ़ के देखोगे तो अपने आप याद आएगा, लेकिन इसे याद रखना अनिवार्य है कि ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख जो है पुलकेशिन द्वितीय का, उसमें मिलता है आपका प्रसिद्ध कालिदास, जो कि भारत के शेक्सपियर के रूप में सामने आते हैं। उन्होंने बहुत सारी रचनाओं का प्रतिपादन किया है और आज भी माध्यमिक बोर्ड में और बाकी सब जितने भी जो हैं आ, मतलब स्कूली बच्चे लोग जो हैं इसकी रचनाओं को पढ़ते हैं, तो याद रखें स्कूली बच्चों के साथ साथ सभी लोग पढ़ते हैं ना। तो पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल ऐहोल अभिलेख में किसकी चर्चा है आपका? प्रसिद्ध कवि नाटककार कालिदास की, ठीक है। आगे बढ़े, हर्षवर्धन को किसने पराजित किया था?
बार बार थोड़ी ना बताऊंगा, पुलकेशिन द्वितीय ने, ठीक है। क्षमा चाहूंगा भाई, थोड़ा फ्लो फ्लो में निकल जाता है ना, ठीक है। श्री वल्लभ उपाधि किसकी विशिष्टता थी? ठीक है, श्रीवल्ली मतलब श्री वल्लभ, सॉरी क्षमा चाहूंगा, वो क्या है मूवी में इसी प्रकार से वो होता है ना, तो मूवी देखने मत भिड़ जाना भाई, श्रीवल्ली बोला तो, ठीक है। तो क्या बोला मैं, श्री वल्लभ की उपाधि किसकी विशिष्टता, तो याद रखना है आपका चालुक्यों की उपाधि थी श्री वल्लभ उपाधि, ठीक है। याद करने के लिए एक पिंच देता हूं, तो याद रखना है सारी चीज़ों को, ठीक है। मतलब हमें अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता अच्छी करनी है और मज़े से पढ़ना है सारी चीज़ें, और युद्ध स्तर पर तैयारी रखनी है, परीक्षा है, सिलेक्शन लेना है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है पुलकेशिन द्वितीय किसका महानतम शासक था? किसका था भाई? कल्याणी के चालुक्य का, कांची पल्लव, तमिलनाडु चोल, सब पढ़ेंगे, लेकिन वातापी के चालुक्य का प्रसिद्ध शासक था। निम्न में से कौन सा शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है? ओके, ठीक है, पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। ऐहोल प्रशस्ति अभिलेख। प्रश्न पूछने का नजरिया अलग अलग दिखाई दे रहा है, ठीक है। उसके बाद है पश्चिमी चालुक्य वंश का प्रसिद्ध शासक कौन था? कौन था? पुलकेशिन द्वितीय, ठीक है। आगे बढ़े, हमारा प्रश्न है रवि कीर्ति, प्रश्न क्रमांक बारह है, रवि कीर्ति जो एक जैन थे और जिन्होंने ऐहोल प्रशस्ति की रचना की थी, को किसका संरक्षण प्राप्त था? तो रवि कीर्ति को किसकी संरक्षण प्राप्त थी? जो जैन थे, पुलकेशिन द्वितीय। इन्होंने जैन मंदिर का भी निर्माण किया, कहाँ? आपका राजस्थान वाले एरिया में। अभी पढ़ेंगे अब आगे में, देखो आगे बढ़ते हैं। हर्षवर्धन का समकालीन दक्षिण भारतीय शासक कौन था? ठीक है भाई, देख लेते हैं, पुलकेशिन द्वितीय, कृष्णदेवराय, मयूर, तो यही होगा आंसर, ठीक है। तो आपका पुलकेशिन द्वितीय जो है समकालीन शासक था। निम्न में से किस चीनी यात्रा यात्री ने चालुक्य के शासन काल में चीन एवं भारत में के संबंधों का विवरण किया है? तो वेन सांग, ठीक है। आगे बढ़े, अगला है दिलवाड़ा के चालुक्य मंदिर जैन मंदिर कहाँ स्थित है? ठीक है, तो कहाँ स्थित है बताया मैं आप लोगों को कि आपका राजस्थान में, ठीक है। Where is the Chalukya temple, Jain temple of the Dilwara located? कहाँ है आपका? राजस्थान। आशा करता हूं समझ में आया होगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं। ये रहा आज आप लोगों का प्रश्न और आप लोगों को इसका उत्तर देना है। क्या है प्रश्न? किस चालुक्य राजा ने कन्नौज के राजा हर्ष को पराजित किया था? ठीक है, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, सभी का प्रश्न का आंसर आना चाहिए। आशा करता हूं आप लोग को सारी चीजें समझ में आई होगी। इसी के साथ इजाजत चाहूंगा। जय हिंद, जय भारत।